खबर आजमगढ़ जनपद के जहानागंज थाना क्षेत्र शेरपुर कुट्टी से है, जहां दयानाथ पांडे का मकान सन उन्नीस सौ इक्यानवे का बना हुआ है। उनकी जमीन पर अवैध रूप से कब्जा करने की कोशिश घूरपत्री गुप्ता कर रहे हैं। दयानंद पांडे के मना करने पर घूरपत्री गुप्ता की पत्नी अभद्र गाली गलौज करती है तथा उनकी जमीन पर कचरा फेंक रही है, नाली का पानी भी बंद कर रही है, सीढ़ी तोड़ दी है। दयानंद पांडे ने जहानागंज थाने में कई बार दरखास्त दी, सीढ़ी भी तोड़ दी है। दयानंद पांडे ने जहानागंज थाने में कई बार दरखास्त दी, लेकिन अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई। तो दयानंद पांडे ने सीएम पोर्टल पर ऑनलाइन कंप्लेंट दर्ज कराई, फिर भी मौके पर दोनों पक्ष को बुलाकर आज तक कोई निस्तारण नहीं कराया गया। जबकि दयानंद पांडे ने राजस्व विभाग पुलिस प्रशासन के समक्ष नापी भी करा दिया है। इसके बावजूद घूरपत्री गुप्ता की तरह से आए दिन विवाद किया जा रहा है। जहानागंज थाना सीओ सदर की रिपोर्ट में यह दर्शाया गया है कि घूरपत्री गुप्ता मानने को तैयार नहीं है। अब यह तो वक्त ही बताएगा कि पुलिस प्रशासन घूरपत्री गुप्ता को मना पाती है या नहीं, जबकि घूरपत्री गुप्ता अवैध रूप से कब्जा करने के लिए और विवाद बढ़ा रहा है। आजमगढ़ से मनोज दुबे की रिपोर्ट।
नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशनल खबर नाइन और मैं हूं आपके साथ मनोज दुबे। इस समय जो है आजमगढ़ के थाना जहानागंज क्षेत्र शेरपुर बाजार में हूं, जहां पर एक व्यक्ति काफ़ी दिनों से, करीब सालों से जो है पुलिस प्रशासन से गुहार लगा रहा है या और इसकी आज तक सुनी नहीं जा रही है। आइए हम बात करते हैं उससे और पूछते हैं कि मामला क्या है। सर, आपका नाम क्या है?
दयानाथ पांडे।
और ये ज़मीन का विवाद जो है किस तरह से अभी तक आपका सुलझा नहीं, इसमें कारण क्या है, कौन-कौन लोग इसमें दोषी हैं?
ये चकबंदी विभाग हमको भैया दिया था, कानगो लेखपाल चकबंदी विभाग के दिए थे। तहसील दिवस से हम पैमाइश भी कराए थे, उसकी भी रिपोर्ट हमारे पास है। थाना पुलिस को हम देते हैं। वह औरत उसका सहयोगी जो है एक रामवंश यादव पौहारी है, वही जो है उसको चढ़ा करके औरत को भेज करके मेरे घर में टट्टी भी करवाता है और कूड़ा करकट भी ला करके मेरे घेरे हुई ज़मीन में फेंकता है। मेरा ईंटा भी उठा ले जाता है चट्टा का और तरह तरह की गाली गुप्ता भी देता है। कभी बल्ब होल्डर फोड़ देगा, कहता है कि ज़मीन हम नहीं छोड़ेंगे, जाओ शासन प्रशासन हमारे साथ है। और हम साल भर से चक्कर लगा रहे हैं, दरोगा सिपाही आते हैं, फर्जी फर्जी रिपोर्ट लगा के भेज देते हैं, कोई काम नहीं करते हैं। जन सूचना मुख्यमंत्री पोर्टल पर भी कई बार दिए और पुलिस विभाग एक हमको धमकी दिए थे कि इनकाउंटर कर दूंगा।
उनका ट्रांसफ़र हो गया, वही बदला हमसे लोग लेते हैं। पुलिस विभाग हमारा भी इनकाउंटर के नहीं कर पा रहा है, लेकिन चक्कर में है कि उस औरत को चढ़ा करके अगर ये गाली गुप्ता देते हैं तो मारो पीटो, कुछ करेंगे तो इनको हम जो फर्जी फर्जी मुकदमों में फंसाएंगे और अनाधिकृत रूप से हमारे ज़मीन पर कब्जा किया जा रहा है। हमको घर में रहना भी दुश्वार कर दिए।
इसकी सूचना आपने किसको दी?
कई बार हम थाने पर भी गए, तहसील दिवस से गए, तहसील दिवस से भी माफ़ी हो गई, थाना दिवस से भी माफ़ी हो गई, लेकिन पुलिस विभाग इसमें उधर से मिला हुआ है, पैसा खाए हैं, इसीलिए हमको त्रस्त कर रहे हैं।
ये कौन सा थाना है आपका?
जहानागंज।
अच्छा, जहानागंज थाने पे कौन एसओ है?
एसओ हैं राकेश सिंह।
उनसे भी बात हुई है आपकी?
उनसे भी हमारी बात हुई है।
वो क्या बोलते हैं?
वो वो भी कहते हैं कि पुराने एच एस हो, हिस्ट्री सीटर हो, और तुम्हें हिस्ट्री सीटर फिर बनने की शौक है, यही सब धमकी देते हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, उनके हमराही हैं, उनको बचाने के लिए उनका जो हमराही है उधर से मिला हुआ है रामबंश यादव पौहारी का, कहीं से रिश्तेदारी जोड़ करके वो कहता है कि बार बार शासन प्रशासन मेरे साथ है, जाओ जहाँ जाना है आएगा, कोई थाने पर ही ना आएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम कई बार मुख्यमंत्री पोर्टल पर भी दिए, उसका गाली भी टेप किए थे, वो भी दिए।
हम्म।
हम बार बार अपनी इज्जत बचाने के लिए पड़े हैं, लेकिन ये लोग मानते नहीं हैं, चढ़ा चढ़ा करके हमको गाली दिलवाते हैं।
ऊपर के अधिकारियों से क्या आप मिले हैं या दरखास्त वगैरह दी है?
हम कई बार दरखास्त दिए, सी ओ साहब से भी बात किए, ऊपर भी रजिस्ट्री किए थे कप्तान महोदय के यहाँ, मुख्यमंत्री पोर्टल पर करीब हम आठ बार दे चुके हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ से लोग पूछते हैं तो हम बताते हैं कि नहीं कोई निदान नहीं हुआ है, लेकिन ये लोग रिपोर्ट लगा के भेज देते हैं कि निदान हो गया है।
हम्म।
कभी यहाँ तक वो पार्टी थाने नहीं गई।
हम्म।
उसका लड़का जो हरमपना बदमाशी करता है उसको भी दो दो बार थाने में गांव वाले बाजार वाले पकड़ के दिए, उसके भी छोड़ देते हैं लोग पैसा लेकर के।
हम्म।
इन्हीं लोगों के सह पर वो सब बदमाशी कर रहे हैं, नहीं तो कभी आचकबंदी हो गया आठ दस साल कभी झांकने नहीं आए थे सब।
चलिए ठीक।